हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शाहीन और आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाएंगे स्ट्रीट स्टाइल मटर की चाट। इसे बनाना भी बहुत आसान है और इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। अगर मटर चाट की रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसे क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं।
मटर की चाट बनाने के लिए यहाँ पर हमने 250 ग्राम मटर ली है, जिसको ओवरनाइट के लिए पानी में भिगोकर रख दिया था। मटर फूल चुकी है, अब हम इसको उबाल लेंगे। तो इसके लिए हम एक कुकर लेंगे और मटर में जो पानी था उसको हटा देंगे और सारी मटर को कुकर में डाल देंगे। साथ में हमने आधी कटोरी आलू लिए हैं, कच्चा आलू है, इसको भी डाल देंगे और इसमें डाल देंगे एक गिलास पानी और आधे चम्मच नमक और आधा चम्मच हल्दी और इस मटर को उबाल लेंगे। जब तक हमारी मटर उबल रही है, मटर के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। तो एक पैन रखेंगे गैस पर, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डाल देंगे। अब इसमें डाल देंगे ज़ीरा। जब ज़ीरा अच्छे से चटक जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो एक कटोरी प्याज मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करी है। अब इस प्याज को तेल के साथ में थोड़ी देर पका लेंगे। इस प्याज का हमको कलर नहीं चेंज करना है, बस हल्की सी सॉफ्ट करना है। अब डाल देंगे इसमें आधी छोटी चम्मच नमक और यहाँ पर हमने आधी कटोरी टमाटर ली है, उन टमाटर को भी डाल देंगे। अब उन टमाटर को भी थोड़ी देर प्याज के साथ में पका लेंगे ताकि टमाटर थोड़े सॉफ्ट हो जाएं। दो बारीक कटी हरी मिर्च और एक चौथाई चम्मच हींग डालेंगे। हींग का टेस्ट मटर में बहुत अच्छा आता है और मटर थोड़ी हैवी होती है तो मटर से डाइजेस्टिव भी हो जाती है।
आधी चम्मच मिर्च डाली है और एक चम्मच जीरा पाउडर, भुने जीरे का पाउडर लिया है, आधी चम्मच धनिया पाउडर डाला है। अब इन सभी मसालों को भून लेंगे। मसालों को हम लो फ्लेम पर भूनेंगे। मसाले भुन गए हैं तो इसमें डाल देंगे एक चम्मच चाट मसाला, एक चौथाई चम्मच काला नमक और एक चम्मच अमचूर पाउडर और इन सभी चीज़ों को मिला देंगे। एक चौथाई चम्मच हल्दी भी डाल देंगे और इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। आधा कप पानी डालकर ढककर पका लेंगे तीन से चार मिनट के लिए। गैस की फ्लेम को लो रखना है। तो अब सभी मसाले अच्छे तरीके से भुन गए हैं, प्याज भी सॉफ्ट हो गई है। अब हमारी मटर भी उबल चुकी है। तो यहाँ पर हमने मटर में तीन विसल के बाद में इसको लो फ्लेम पर 10 मिनट तक पकाया था। तो आप देख सकते हैं मटर अच्छे से गल गई है, इतनी सॉफ्ट तैयार हुई है मटर।
मटर का गलना मटर की क्वालिटी पर डिपेंड करता है, कोई मटर जल्दी गल जाती है तो आप अपने हिसाब से मटर को उबाल लें। मटर को भुने हुए मसाले में मिला देंगे। साथ में जो आलू डाले थे इनको हम मैश कर देंगे। तो इस तरह से मटर बहुत ही टेस्टी बनती है, कोई मेहनत का काम नहीं है और टेस्ट इतना ज़बरदस्त आता है कि आप बनाकर खुद देखेंगे कि ये मटर हमने घर पे बनाई है, बिल्कुल आपको बाज़ार वाली मटर लगेगी। तो देखिए कितनी बढ़िया मटर बनके तैयार है। मटर में एक उबाल आ गया है तो हम गैस की फ्लेम को कर देंगे ऑफ और मटर को सर्व कर लेंगे। इस तरह आप मटर बनाएंगे तो आपकी मटर बहुत ही टेस्टी, बहुत ही जायकेदार बनेगी।
अब चाट को गार्निश कर लेंगे, जैसे चाट वाले सजा कर देते हैं। तो यहाँ पर हम डाल रहे हैं भुने जीरे का पाउडर, चाट मसाला, कुटी हुई लाल मिर्च, नींबू का रस, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, बारीक कटी हुई प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर और कटी हुई धनिया पत्ती। ऊपर से डाल देंगे पपड़ी और इमली की चटनी। बाद में डाल देंगे फेंटा हुआ दही। तो इस तरह से हमने अपनी मटर की चाट को अच्छे से सजा लिया है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही डिलीशियस मटर की चाट बनकर तैयार हुई है। आप भी इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आज की वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना ना जाएं।